अभी कज़ो टॉपिक है अपना ट्रीडोफाइट्स है अभी हमने ब्राइव फाइट्स और और एल्गी देख लिया है अल्गी क्या था एक्वेटिक था ब्राइव फाइट्स क्या था टेरिस्यल था बट इसको बहुत जादा पानी चाहिए था बट उसक्सिस्पूल नहीं था उतना जादा क्यों सक्सिस्पूल नहीं था क्योंकि उसका जालम फ्लोयम नहीं था तो उसी से एक स्टेप आगे है कौन टेरिडोफाइट्स यह भी टेरिस्यल है ठीक है बट इसमें जालम फ्लोयम है तो लिटिल बूट जादा सक्सिस्पूल है बट फिर भी इसको प्राइट प्लांट किंग्डम बॉला जाता है इसको वैस्कुलर क्यों बता जंदी से क्रिप्टो गेम जीमनोर से जो भी पहले है ना सब को crypto game बाला जाता है। फिक है। क्रिप्ट गैम, crypto game बाला जीड़ प्लांट, 9th class में देखा हो, क्रिप्टो गमथा कुछ, ठीक है। फिक है। जिम tapi की से पहले वाले सारी, सारी डिवीजन को ninety stock game बाला जाता है, तो यह वेस्कुल note और क्रिप्टो गेम वैस्कुलर क्रिप्टों गेम की से पहले और किया था प्रैस्की तॉत वह विल्कुल नहीं वह रॉंग नहीं करुप लीज़ क्रिप्ड भेम में हमें के लिए नहीं अतक्क है इसमेट में chỉंपल्चेक में गाल्ब क्या होता है टेकिट्स के अलावा वेसल्स और जायलम पैरेंट कायमा जायलम फाइवर तो इसमें वाला वह होता है वू पे इंकन से विंट नेता है इसके जायलम में इंप अगrien अगे यह तक क्लमी elbow ने हकर शाय उता है यह वोत भड़े들 सेनक पाइग में टाइम मैं में मैं अग्यान अग्ला खकड़ कम शीम ub या तो लार्जर साइच की लीफ हो सकते हैं जैसे कि साधी में डेकुरेट करने के लिए कि लिए सब्सक्राइच में जैसे सेसे लडन जी नियला जय को संघीन गुटी वोलते हैं जामान जी लाय थे हमालए से वो संघीन बूटी कुसेला जी नतरा भूलते हैं थेय्च ये इंपार्टेंड игр के वोटत है एडवन पिसेत होता है यहां तक संज में आ गया अब लाइफ ध के लेंग। अगर में अब रसना की बात करें लाइफ सांगल कैसा था है यह ज्ञादा क्या होता है वह ज्यादा क्या होता है जो इंडिपेंडनेंट होता है उसके उपर इस प्रिया फैट डोंटेण करता है ऐसले डेखो ध्यान से एक एक sporophyte है 2N, यह independent exist कर रहा है, sporophyte independent exist कर रहा है, यह क्या करेगा, sporophyll bear करेगा, sporophyll मतलब फिल मतलब क्या लीफ, लीफ ऐसा लीफ bear करेगा, जिसके अंदर spor डबलप होंगे, जिसके अंदर spor डबलप होंगे, जिसके फर्न के पीछे तुम देखोगे न, यह जिसे फर्न का प में स्पॉरो फायट में कुछ लीफ इंदर होता है। शो scree करेंगे तो इसको भीव मेस्षा पीजिन बॉतने कि ऐस वेंस इसको पर एंजियम स्पॉसैंट सी ही यहां तक वनाता है। ढल ना यह सब्धूर करता है और ग्रो करता है किसमें गेमेटोफाइट में गेमेटोफाइट या प्रोथाइलस में ठीक है हाँ तक अब जो गेमेटोफाइट और प्रोथाइलस है ना इसके में मेल और फिमेल डिफ्रेंसियेट होगा एंथ्रीडियम बनेगा मेल वाला पार्ट और फिमेल वाला आर्कीओनिया पार्ट बनेगा, ठीक है, N3DM जो है न, N3DM male sperm बनाएगा, जिसको हम लोग N3Joid बोलेंगे, और फिमेल एक बनाएगी, यह जो N3Joid होता है, यह motile होता है, और इसको water चाहिए होता है, ट्रांस्पोर्टेशन के लिए, और यह non-motile होता है, तो ओ-gamey type of fertilization हो गया, तो fertilization होने के बड़ जागोट बनता है, जागोट को इंब्रियो, फिर sporophyte, यह independent, यह भी independent, बट, ब्रायोफाइटा में क्या था, कि यह वाला जो पार्ट है, यह वाला पार्ट, sporophytic पार्ट जो है न, परसाइट होता है, गेमेटोफिटिक पार्ट पे, याद आ रहा है कुछ-कुछ, हाँ, अगर नहीं आ रहा है, तो रिवाइस करना, sporophytic पार्ट जो होता था, वो पारसाइट होता था, गेमेटोफिटिक पार्ट पे, बट इसमें ये पार्ट और ये पार्ट अलग-लग इंडिपेंडेंटली ग्रो करता है, इंडिपेंडेंडेंट होता है, ठीक है, एक दूसरी पे डिपेंड नहीं करता, तो लाइप शेकल कैसा होगा, डिपलो, हैपलोंटिक टाइप अप लाइप से देखना है यहाँ पे, गेमेटोफिट और इसमेडेंडेंट अल्टरेशन अब जनेशन, इंडिपेंडेंडेंडेंट होता है ये, इसका जो होता है ना, उसका कैसा, अप्राइप अप्लेजिलेटर होता है, एक नॉन मोटाइल होता है, तो दोनों का फ्यूजन उगेमस टाइप अब अब आगे देखते हैं, देखो, अगे मैंने क्या बताया था, वहाँजित, इस्पोरोफरस्पॉन के उपर कै Все बताया था इसा ये जो संपोर को बीयर कर रहा है तो जैसे मन लोकि एक नॉन अर्मल ब्लांट है इसमें जो जो प्लांट इसे फोटले से उसको पंडौे ना उसको चैनौ मलते हैं, फिल मतलब क्या लिफ तो खाना बनाने वाला लिफ मतलब फोटो सिंतेसिस करने वाला लिफ को ट्रोपफिल्स बोलते हैं और जो लिफ इस्पोरोफिल्स जो इस्पोर बियर करते हैं वो ऐसे लिफ को इस्पोरोफिल बोलते हैं समझ में आगे हैं तक इस्पोरोफिल के अंदर प्लांट किंग्डम में, जहां भी माइक्रो है, उसका मतलब मेल है, मेल को छोटध है यह जगा, जहां भी छोटता, मैक्रोस्पऔर है, उसको मेल बोलते है, तो मैक्रोस्पऔर अलग बनता, मेगाइस्पऔर अलग बनता है, होमोफपोरेश हेटபोस की एक्जामपल पूछे जाते है हेट्पोस के एक्जामपल में ट्र्विनिला आते हैं अधोला और साल्भिनिया यहां समझ celebration यहां तक सेल जी किल्वाइस यहां आधा भी गया होँ है है साल विनिया का डियारम का स मनिक की तरह दिख रहा है न बट ये स्क्या है बिसविंड लिआ उसके अलावा उसके अलावा मार्शीलिया होता है यह जम्पल प्लीज याद रखना शारे जिल इंपॉर्टन ड़े से ठीक है यहां तक टेक कर घॉम होगा हो मैं एक ही प्लांट ढक्ताराब кажताऱ बेन, तो एक टाइप का स्पोर है, तो एक ही बेन प्रोथैलस बनेगा, और इससे मल label निकलेगा और फिमेल प्रक्वाइब साथ भी निकलेगा, मतलब या तिह आ होगा बाक्षा ग्रीर सेक्षाल होगा ठीक है。 बाक्षार कर्शेट धाराच थे एक ही body है उससे male female दोनों है Dices मतलब male-alag female अलग दो अलग अलग individual है तो जो भी hetero-sporus होगा न जो macro-sporus है उससे male gametophyte बनेगा मegasporophylle से female gametophyte बनेगा s is this yes यह समझ में आगे हैं यहां तक बिल्कुल clear है नहीं ठीक है तो ख्रॉश के सबस्सक्राइबrobe पीछे जो है ना लीप के पीछे क्या यहां पर इस पोर एंजियम है इस पोर एंजियम के अंदर क्या है इस पोर बियर कर रहा है अब यह स्पोर क्या है ना यहां तक डिप्लोंटिक लाइप सैकल था अब यह स्पोर क्या हुआ ना इस पोर जमिनेट किया क्योंकि यह मोनोसिय जल्दी बताओ, spiral था and multi-flagulated, देखो यह spiral है और multi-flagulated है, यह ovum के साथ, देखो male वाला पार्ट नीचे बना है, female पार्ट ऊपर है, यह याद रखना, male पार्ट नीचे है, female पार्ट ऊपर है, ठीक है यहां तक, तो यह male से sperm बना, यह water इसके लिए चाहिए होता है, किसे fertilization के लिए, तो water से यहां पर आया, female में, तो ऊग्यमस type of fertilization हो गया, जब यह fertilization हो गया, तो क्या बना, यह जाइगोट बना, तो gametophyte independent है, और यह sporophyte independent है, समझ में आगे यहां तक, अगर मैं अलकर सा ध्यान से देखू, तो मैं यह बोल सकता हूँ, gametophyte, gametophyte के बारे में gigantic life cycle, किले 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 यहां तक, यह भी मैंने explain कर दिया, देख अधियान से, sporophyll मैंने बताया था ना, sporophyll, sporophyll क्या हो रहा था, mega sporophyll, macro sporophyll, वह जो sporophyll होता है, कभी कभी क्या होता है, किसी फ़र्म में, वह compactly arrange हो जाता है, नॉर्मल लिप तो ऐसे रहता है, बट जो sporophyll है न और IQ spectrum में दिखता है, किले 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 यह यह याद करना है, इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना, यह IQ spectrum का example है, rhizome इसमें दिख रहा है, यह stem बाला पार्ट, rhizome है, root इसका क्या है, multicellular and branched है, ठीक है, यह समझ में आ गया, rhizome क्या, stem को modification है, यह ऐसे करके जा रहा है, और य इसको IQ spectrum इसलिए बोलते है, क्योंकि यह वाला जो पार्ट है, होर्स के टेल की तरह दिखता है, और होर्स का scientific नहीं क्या होता है, IQस, तो IQ spectrum, यहां तक समझ में आ गया, अब देखो, आगे अगला बहुत important point है, यहां पर, यहां पर क्या होता है, कि जब यह मेल वाला पार्ट ईहां से, मेल वाला sperm आया, और यहां पर एग है, दौनों fuse किया, fuse करने के जायगोट बनाना, वो जायगोट यही पर डबलफ होता है, किसके, जुए जुए आगे आगे जाकर डबलप करता है कि सीड बनाने में अगला इसका आगे जिम्नु स्परम है उसके आगे इंज्वी स्परम है तो उसमें भी यही प्रोसेस होता है तो यह जो seed formation का प्रोसेस है ना मतलब कि जाइगोट का इसके उपर exist करना जाइगोट का body gametophyte के उपर exist करना ये seed habit बनाना मतलब ये ना यही से सुरू हुआ seed बनना तेक है seed में भी ऐसी बनता है कि जो gametophyte होता है उसी के अंदर जाइगोट का development होता है तो वो फिर बाद में आके seed बनाता है तो इसी के लिए एक बहुत अच्छा सा लाइन लिखा हो है NCRT में the development of jagot into young embryo take place within the female gametophyte female gametophyte के अंदर ही jagot का development होता है jagot का development होता है embryo में यही embryo ही तो seed है na seed क्या embryo है आगे इसक्स होगा समझ आ जाएगा अभी याद रखना कि seed क्या embryo है और यह seed से embryo मतलब यह embryo है na jagot से embryo का बना female gametophyte में यह सेम इवेंट जिम्नोस्पर्म और अगे higher plant में होता है जो seed बनाता है तो इस process को seed habit बोलते है ठीक है इस process को seed habit बोलते है seed habit का मतलब क्या है यह seed बट आगे इसका अगला जो फाइलम है अगला जो division है ना वहाँ पे seed बनता है plant kingdom में फाइलम नहीं होता है division होता है ठीक है तो यह important stream evolution में टेड़ोफाइट को ना four classes में डिवाइड किया गया है फो चारू classes important है सबसे पहला साइलोप सीडा पी साइलेंट है इसमें साइलोप सीडा साइलोप सीडा में ना साइलोटम आता है साइलोटम जो होता है यह living fossil है यह बहुत ancient plant है जो अभी भी still living है ठीक है यहाँ तक उसके लाग लाइकोप सीडा आता है एकजामपल बसियाद करना है इसमें इसको सफचनर प सीडा में घूड़ सीडा में कया होता है होस्यो्स तैल जयसा होता है ठीक है तो इसमें इक्यू सीटम आता है उसके अलाव़े क्या हता टे रॉप सीडा पी त्री के आगे जब भी पी आया ना तो silent होता है तो टेरॉप सीडा यह largest group है terodophytes का और इसके अंदर आता है dryopteris, teris और adiantum adiantum को walking fund बोलते है dryopteris, teris यह भी fur नहीं है dryopteris, teris यह याद हो गया और adiantum, यह क्या है? teropstida के अंदर आता है ठीक है? यहाँ तक समझ में आ गया because अब restricted requirement of the water इसको water चाहिए होता है reproduction के लिए क्योंकि इसका, इसवाम कैसा था? spiral and multi-plagulated था जिसको water चाहिए होता है किसके लिए? reproduction करने के लिए, female तक पहुचने के लिए क्योंकि इसको water चाहिए requirement के लिए इसलिए हर जग गुरू नहीं कर सकता जहां water बहुत जादा है नहीं पर यह गुरू कर सकता तो इसी वज़ा से यह क्या है ना spread of living trade of life is limited and restricted to the narrow geographical area जहां water जादा है बस वहीं पर यह गुरू कर पाता है ठीक है, यहां तक please anxiety revise करो, notes revise करो, फिर anxiety revise करो ठीक है, अभी इसके notes में नीचे description में डाल नूँगा वहां से जाके download करना, उसके दो मिलेट में वीडियो पाँज करो जाके देखो ओ notes को, notes को दो मिलेट में revise करो फिर आगे हम लोग देखते है questions को start करें questions, ठीक है questions क्या है, in bryophytes and teradophytes transport of male gamet required by play differentiate, यह समझ में कैसा होता था, णि ऐल यह सम्झ में आगया, यह कैसा होता था, sophomore concealed beganocybin इसके इसके कायसा ओता इस फिर और्डरी्हें उसके का खैका ल fleeingB करेंने में तो ट्रांस्पोर्ट क औरकरे करेगा इसलिए तो यह उन्हें क्या होता है इसके लिए क्याraction चाहिए होता है कि कि मल्टी समय में आ गया तो इसके इसके मेल गामिट का कि इस किसे होता है water से होता है तो इसका answer क्या हो जाएगा water हो जाएगा answer ठीक है यहां तक यह easy question था ठीक है अगला which of the following is the correct statement ठीक है अब देखते हैं यहां पर यह is that Co फास Caesar मौसस में था मौसस कि क्या हुआ था तैंडशर नहीं हो गया यहां पे ब्रायों होगा इंघ दम 스ーチमर नहीं पता चलेगा यह आगे पता चलेगा यह घलत है फिमें लेल जो गामिज वाइब्याताल नो रहाजित वाट छो गया पया ना। प्राइश किया सकता है ड्रॉट है जड़ो प्राइटा में क्यों कि यहां पे ना है जाए गोड से इंब्रियों खाना है फिमील गिन वे पहुत था । बट दो तीन टॉपिक को लिंक किया हुआ है अगला देखते है विच अधर फॉलेंग इजे वैस्कुलर क्रिप्टो गैम वैस्कुलर क्रिप्टो गैम crypto game crypto मतलब क्या hidden games मतलब क्या seed hidden seeds मतलब gymnosperm से पहले जित्ती बीविजन है ना crypto game होते हैं उसमें क्या रहागा bryophyta tradeo fight आयेगा तो bryophyta a vascular होता है vascular नहीं होता तो vascular देखते हैं जिनको जो है ना यह gymnosperm है तो gymnosperm क्या हो bryophyta a vascular नहीं होता तो equisetrum हो जाएगा इसका आंसर ठीक है क्योंकि equisetrum क्या होता है बता जल्दी से equisetrum हमने discuss किया था यहाँ पर होस्टेल जैसा होता है तो उसमें वह क्या tradeo fight है तो उसमें यह answer हो सकता है which are the following is the hetero spores hetero spores मतलब macro spore अलग होगा जो male gametophyte बनाएगा और mega spore अलग होगा जो female gametophyte बनाएगा तो hetero spores कौन था बताओ जल्दी से यह dryopteris adiantum adiantum कहता वाकिंग फर्ण था dryopteris भी फर्ण नहीं था equisetrum में नहीं था salvenia होगा इसका आंसर ठीक है salvenia का diagram भी मैंने दिखाया था hetero spores में तो इसका अंसर salvenia होगा clear है यहां तक ना यह पूछे जाते हैं questions इस तरह के hetero spores कौन है לב miya यहां तक क्लियर किलेर ठीक है अगला देखते हैं ठीक है यहीं तक दाकर को российool Set दो अभी बहुत और पर अगले टॉपिक नहीं मिलते हैं, इसको प्लीज रिवाइज करके रखना, NCRT से रिवाइज करना है, लेक्चर के लिए कहीं नहीं जाना, बस कोस्ट्यन से भी स्वालू कर सकते हों, ठीक है, मिलते हैं अगले टॉपिक के, बाबाई